चलिए आज बना लेते हैं मेथी मटर मलाई, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल में। एक कप मटर और मेथी लेकर पानी से दो तीन बार धोकर साफ़ करें। गैस पर पैन रखकर उसमें एक गिलास पानी डालकर उसमें इस मटर को डालकर 10 से 15 मिनटों के लिए ढककर पका लीजिए। पंद्रह मिनटों के बाद हमारे जो मटर है वो एकदम सॉफ्ट हो जाएँगे। गैस बंद कर दीजिए। गैस पर पैन रखकर दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल, काजू के टुकड़े, एक बड़े साइज़ का प्याज कटा हुआ, एक बड़ा टमाटर डालकर दो से तीन मिनटों के लिए अच्छे से पका लीजिए। ठंडा होने पर मिक्सर जार में पलट कर थोड़ा सा पानी डालकर बारीक पीस कर मसाला तैयार कर लीजिए। अब उसी मसाले वाले पैन में मेथी के पत्ते डालकर पाँच से दस मिनटों के लिए अच्छे से भून लीजिए। गैस पर पैन रखकर दो से तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल, आधा चम्मच जीरा, तैयार किया गया मसाला, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर डालकर सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर मसाले को पका लीजिए। जैसे ही मसाला थोड़ा सा पक जाए, उसमें भुनी हुई मेथी, साथ ही उबली हुई मटर डालकर मसाले के साथ अच्छे से मिला दीजिए। अब यहाँ पर रेस्टोरेंट स्टाइल का स्वाद लाने के लिए एक गिलास दूध डालकर ढककर 10 से 15 मिनटों के लिए सभी चीज़ों को पकने दीजिए। जैसे ही सब्ज़ी थोड़ी सी पक जाए, उसमें आधी कटोरी मलाई डालकर मिला दीजिए। साथ ही स्वाद अनुसार नमक, कस्तूरी मेथी डालकर फिर से ढककर 10 मिनटों के लिए पका लीजिए। यह 10 मिनटों के बाद आप देखेंगे कि जो हमारी सब्ज़ी है वो एकदम बनकर तैयार हो गई है। गर्मा गर्म सब्ज़ी को रोटी, नान, चपाती के साथ सर्व करें। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।